तो hello guys, welcome to IT power. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि jamia millia islamia का BEd distance mode admission form कैसे फिल करना है। फॉर्म आ चुका है, आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हम स्टेप बाय स्टेप फॉर्म को फिल करेंगे, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। तो सबसे पहले हमें jamia millia islamia की वेबसाइट को ओपन करना है। तो आपको सर्च करना है JMI C O E। जैसे ही सर्च करेंगे आपको लिंक मिलेगा J M I C O E dot in, इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पे जामिया की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो चुकी है, आपको स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करके आपको यहाँ पे एडमिशन वाले सेक्शन में जाना है और यहाँ पे आपको लिंक दिखेगा, click here to apply for admission B Ed programs C D O E, ठीक है, इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही कुछ ऐसा इंटरफेस आपको दिखेगा। तो यहाँ पे मैं आपको एक इम्पोर्टेंट बात बता देता हूँ, फॉर्म फिल करने से पहले आप इस नोटिफिकेशन को रीड कर लें। आप इस प्रोस्पेक्टस में इसके क्वालिफिकेशन का जो क्राइटेरिया है सारी चीज़ों को ठीक से देख लें, उसके बाद ही अपना फॉर्म फिल करें, क्योंकि फॉर्म फिल करने के बाद आप उसमें कोई भी करेक्शन नहीं कर पाएंगे। ठीक है, अगर फॉर्म में कोई मिस्टेक होती है तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। तो इसलिए पहले नोटिफिकेशन या प्रोस्पेक्टस को पढ़ लें, वहाँ से पूरे डिटेल जानने के बाद ही इस फॉर्म को फिल करें। तो ठीक है, हम यहाँ पे अपने फॉर्म को फिल करते हैं अब। तो अब आपको इस साइड में आ जाना है, यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा एक साइन इन, एक न्यू रजिस्ट्रेशन का। तो आपको न्यू रजिस्ट्रेशन करना है पहले, तो आपको न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करते ही आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन हो जाएगा। आपको डिटेल्स सारी केयरफुली फिल करनी है, आप इनमें करेक्शन नहीं कर पाएंगे, तो मेक श्योर सभी डिटेल्स को केयरफुली फिल करें। मैं यहाँ पे अपनी डिटेल्स को फिल कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैंने अपने फॉर्म में सभी डिटेल्स को फिल कर लिया है। तो यहाँ पे आपको स्टूडेंट का नेम देना है। अगर आपके नेम में मिड नेम नहीं है, यानी मिडिल नेम नहीं है, तो उसको ऐसे ही खाली छोड़ देंगे आप। डेट ऑफ बर्थ फिल करनी है आपको, जेंडर सेलेक्ट करना है, फादर नेम, मदर नेम। याद रखें कि आपको जो स्टूडेंट नेम है, फादर्स नेम है, मदर्स नेम है और ये डेट ऑफ बर्थ है, ये कि मार्कशीट से मैच कर लेनी है, इसमें कोई मिस्टेक ना हो। ठीक है, उसके बाद तो यहाँ पर आपको ईमेल आईडी एंटर करनी है। ईमेल आईडी आपको वो एंटर करनी है जिस पे आप एक्टिव रहते हो, ठीक है, जिसको आप यूज़ करते हो, ठीक है, क्योंकि आपको उस ईमेल आईडी की फ्यूचर में ज़रूरत पड़ने वाली है। ठीक है, उसके बाद एक पासवर्ड क्रिएट करेंगे। पासवर्ड आपका ऐसा होना चाहिए जिसमें तीनों का कॉम्बिनेशन होना चाहिए, जैसे कि स्पेशल सिंबल होना चाहिए कोई, और अल्फ़ाबेट होना चाहिए, और उसके बाद आपका कोई नंबर भी होना चाहिए। कुछ इस तरीके के पासवर्ड का कॉम्बिनेशन आपको बनाना है। उसके बाद पासवर्ड को कंफर्म कर देंगे। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है और ये कैप्चा इस फील्ड में फिल कर देना है। ठीक है, ये करने के बाद आपको साइन अप पे क्लिक करना है। साइन अप पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके की रजिस्ट्रेशन विंडो आपके सामने ओपन होगी। ठीक है, इसमें आपने डिटेल्स जो लिखी हुई हैं, जो आपने फिल करी हैं, उनको एक बार चेक कर लीजिए। अगर कोई मिस्टेक है तो चेंज पे क्लिक करके आप उसमें करेक्शन कर सकते हैं, अदरवाइज़ एक बार आपने कंफर्म कर दिया तो उसको आप बाद में चेंज नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो मैं यहाँ पे इसको कंफर्म कर देता हूँ क्योंकि मैंने सभी डिटेल्स को सही फिल किया है।
जैसे ही आप कंफर्म करेंगे तो आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा, ठीक है। तो आपको बैक टू होम पे क्लिक कर देना है। बैक टू होम पे क्लिक करके आप यहाँ पे आ जाएंगे। अब आपको उस ईमेल आईडी को ओपन करना है जो आपने रजिस्ट्रेशन करते टाइम एंटर करी थी, ठीक है। तो देखो अब क्या करना है, अब आपको अपनी ईमेल आईडी को ओपन कर लेना है। अब यहाँ पे आपको एक्टिवेट योर अकाउंट पे क्लिक करना है। एक्टिवेट योर अकाउंट पे क्लिक करने के बाद ऐसा इंटरफेस दिखेगा। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले अपनी ईमेल आईडी को एंटर करना है और नीचे यहाँ पे लिखा हुआ है एंटर एक्टिवेशन कोड, ठीक है। ये कोड आपकी ईमेल आईडी पे आया होगा, उसको आप चेक करिए पहले। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं योर एक्टिवेशन कोड, ऐसे ही आपकी ईमेल आईडी पे ही एक्टिवेशन कोड सेंड किया जाएगा। तो मैंने यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी और जो मेरी ईमेल आईडी पर एक्टिवेशन कोड आया था उसको यहाँ पर फिल कर दिया है। अब आपको सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करते ही कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा। यहाँ पे एक मैसेज शो होगा आपको जिसमें लिखा हुआ होगा हाय, आपका नाम लिखा हुआ होगा। उसके बाद your account has been activated. अब आपको लॉगिन करना है। लॉगिन पे क्लिक करते ही कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको फिर से दिखेगा। अब आपको क्या करना है, रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो चुका है, अकाउंट भी आपका एक्टिवेट हो चुका है। अब आपको साइन इन पे क्लिक करना है। साइन इन पे क्लिक करते ही कुछ ऐसा इंटरफेस आपको दिखेगा। उसमें आपको अपनी ईमेल आईडी एंटर करनी है और पासवर्ड, जो हमने पासवर्ड क्रिएट किया था वही पासवर्ड आपको यहाँ पे एंटर करना है। अगर आप पासवर्ड भूल गए हैं तो फॉरवर्ड पासवर्ड पे क्लिक करके अपने पासवर्ड को एक्सेस कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे अपनी डिटेल्स को फिल कर लेता हूँ। डिटेल्स को फिल करने के बाद आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। सबमिट पे क्लिक करते ही कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा। पहला ऑप्शन दिखेगा आपका माई एप्लीकेशन, दूसरा दिखेगा प्रीव्यू फॉर्म। प्रीव्यू फॉर्म आपको फीस पेमेंट करने से पहले चेक कर लेना है अपने फॉर्म को पूरे तरीके से, उसके बाद ही पेमेंट करना है। तो अब आपको क्लिक करना है माई एप्लीकेशन पे। माई एप्लीकेशन पे क्लिक करते ही कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा। तो यहाँ से आपको अपने कोर्स टाइप को सेलेक्ट करना है। तो यहाँ से बैचलर को सेलेक्ट करना है। उसके बाद कोर्स नेम, तो इस पर क्लिक करना है आपको सेलेक्ट प्रोग्राम नेम पर। यहाँ से बैचलर ऑफ एजुकेशन आपको दिख जाएगा, इसको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। प्रोसीड पे क्लिक करते ही कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा आपको। तो यहाँ से आपको आई हैव कंफर्म्ड इस चेक बॉक्स को क्लिक कर देना है। याद रखें कि आपने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो भी कंडीशन होती हैं बीएड के फॉर्म को फिल करने के लिए जामिया डिस्टेंस के, वो सारी रीड कर ली हैं, उसके बाद ही आप इस फॉर्म को फिल कर रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको ऐड द कोर्स पे क्लिक करना है। तो अब आपको कुछ इस तरीके की विंडो दिखेगी, ठीक है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं आपको ये स्टेप फॉलो करनी है इस फॉर्म को फिल करने के लिए, ठीक है। इनको हम कंप्लीट कर लेते हैं। तो सबसे पहले आपको क्लिक करना है एप्लीकेशन डिटेल पे। अब आपको यहाँ पे देखो ये candidate name, father name, mother name ये पहले से ही फिल मिलेगा। डेट ऑफ बर्थ भी आपको पहले से ही फिल मिलेगी। अब आपको क्या करना है, सोशल कैटेगरी को यहाँ से सेलेक्ट करना है। आप जिस कैटेगरी को बिलोंग करते हो वो कैटेगरी आपको सेलेक्ट कर लेनी है। तो मैं यहाँ पे जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट का फॉर्म फिल कर रहा हूँ, तो जनरल कैटेगरी को मैं सेलेक्ट कर लूँगा यहाँ पर। अब हमें ये नेशनलिटी आपको सेलेक्ट कर लेनी है यहाँ से। अब नेशनलिटी सेलेक्ट करनी है अपनी यहाँ पर आपको।
तो मैं यहाँ पे इंडियन सेलेक्ट कर लेता हूँ। ब्लड ग्रुप सेलेक्ट करना है आपको। अगर आपके पास ब्लड ग्रुप की डिटेल नहीं है, आपको नहीं पता, तो नॉट नोन पे क्लिक कर देंगे आप। तो यहाँ पे देखो आपको अपना गार्जियन नेम फिल करना है। यहाँ पे इमरजेंसी यानी कोई अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर है उसको फिल कर देंगे और यहाँ पे अपना जो रिलीजन है उसको सेलेक्ट कर लेंगे आप। फैमिली की एनुअल इनकम आपको यहाँ पे सेलेक्ट करनी है और आपको यहाँ पे अपना आधार नंबर फिल कर देना है, ठीक है। उसके बाद एड्रेस की डिटेल फिल करनी है हमें। तो यहाँ पे आपको अपने एड्रेस की डिटेल में फिल करना है अपना house number, landmark, city, village जो भी है, पोस्ट ऑफिस, स्टेट सेलेक्ट करना है आपको, डिस्ट्रिक्ट देना है, पिन कोड देना है और अपने फादर या गार्जियन का कोई भी फ़ोन नंबर देना है आपको, ठीक है। ठीक है, ये परमानेंट एड्रेस की डिटेल आपकी फिल हो चुकी है। अब करस्पॉन्डेंस एड्रेस यहाँ पे आपको दिख रहा है, है ना, ठीक है। अगर आपके पास कोई दूसरा एड्रेस है करस्पॉन्डेंस एड्रेस तो आप उसको फिल कर दीजिए, अदरवाइज़ आपको सेम एज परमानेंट एड्रेस पे टिक कर देना है। तो अब आप देख सकते हैं आपके करस्पॉन्डेंस एड्रेस की डिटेल यहाँ पे फिल हो चुकी है, क्योंकि मैंने सेम एज परमानेंट एड्रेस पे ही टिक कर दिया था। अब स्क्रॉल करेंगे थोड़ा, यहाँ से अब आपको सेव एंड प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। सेव एंड प्रोसीड पे क्लिक करते ही कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको दिखेगा। अब आपको फ़ोटो एंड सिग्नेचर को अपलोड करना है, ठीक है। तो यहाँ से आपको देख सकते हैं फ़ोटो जो भी अपलोड करेंगे वो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो होना चाहिए, उसका जो साइज़ रहेगा वो हंड्रेड के बी से कम होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद आपका जो सिग्नेचर अपलोड करेंगे उसका भी साइज़ हंड्रेड के बी से कम होना चाहिए और जे पी जी फॉर्मेट में होना चाहिए, जे पी जी या जे पी ई जी। तो अब हम यहाँ पे फ़ोटो को अपलोड करेंगे, तो चूज़ फाइल पे क्लिक करेंगे। फ़ोटो यहाँ पे सक्सेसफुली अपलोड हो चुका है। अब यहाँ पे सिग्नेचर को अपलोड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने फ़ोटो और सिग्नेचर दोनों ही सक्सेसफुली अपलोड कर दिए हैं। अब आपको सेव एंड प्रोसीड पे क्लिक करना है। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे ग्रीन टिक आ चुका है एप्लीकेशन डिटेल पे, फ़ोटो अपलोड और सिग्नेचर अपलोड पे भी यहाँ पे ग्रीन टिक आ चुका है। तो ये दो डिटेल आपकी कंप्लीट हो चुकी हैं। अब एकेडमिक डिटेल्स को यहाँ पे फिल करना है। आपको यहाँ पे अपनी एकेडमिक डिटेल फिल करनी है। तो यहाँ पे क्लास ट्वेल्थ की डिटेल फिल करनी है। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको क्लास ट्वेल्थ की डिटेल फिल करनी है। तो यहाँ पे अपना बोर्ड या यूनिवर्सिटी सेलेक्ट करेंगे आप। तो यहाँ से अपने बोर्ड को सेलेक्ट कर लेंगे। अगर आपके बोर्ड का नाम इस लिस्ट में नहीं है तो नीचे स्क्रॉल करके आपको अदर वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करना है। किस ईयर में आपने पास किया था उसको सेलेक्ट कर लेंगे। आपने किस कॉलेज या स्कूल, किस स्कूल या कॉलेज से किया था उस कॉलेज का आपको यहाँ पे नाम एंटर करना है। आपको यहाँ पे डिवीज़न या ग्रेड आपको यहाँ पे अपना एंटर कर देना है। कितने मार्क्स आए थे आपके क्लास ट्वेल्थ में वो यहाँ पे आपको एंटर करने हैं।
अगर सीजीपीए का सिस्टम है तो आपको सीजीपीए यहाँ पे अपना लिख देना है, जो भी आपको सीजीपीए मिला था। अगर आपके मार्क्स परसेंटेज में आए थे तो यहाँ पे परसेंटेज ऑटोमेटिक लिखा हुआ आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर अपनी बैचलर डिग्री की डिटेल को फिल करना है, तो सेलेक्ट कर लेंगे बोर्ड या यूनिवर्सिटी, किस यूनिवर्सिटी या बोर्ड से आपने ग्रेजुएशन किया है। अगर इस लिस्ट में आपके बोर्ड या यूनिवर्सिटी का नाम नहीं है तो यहाँ से आपको अदर सेलेक्ट कर लेना है। किस ईयर में आपने बैचलर डिग्री पास करी थी वो आपको सेलेक्ट कर लेनी है और यहाँ पे आपको अपने कॉलेज का नाम एंटर कर देना है। अगर आपकी ग्रेजुएशन में फाइनल ईयर या फाइनल सेमेस्टर का रिजल्ट नहीं आया है तो आपको रिजल्ट अवेटेड पे क्लिक कर देना है। तो मैं यहाँ पे अपनी डिटेल फिल कर देता हूँ, क्योंकि मैं जिसका फॉर्म फिल कर रहा हूँ उनका रिजल्ट आ चुका है, तो यहाँ पे मैं उनकी यहाँ पे डिटेल को फिल कर देता हूँ। अगर आप पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हैं या कर चुके हैं तो उसकी डिटेल आपको फिल कर देनी है यहाँ पर। उसके बाद आपको अपने टीचिंग डिप्लोमा की डिटेल को फिल करना है, जैसे आपने बीटीसी किया है या डीएलएड किया है, ईटी किया है, जो भी डिप्लोमा किया है टीचिंग का दो साल या चार साल का, उसकी डिटेल को फिल कर देना है आपको। तो यहाँ से मैं किस यूनिवर्सिटी से किया उस यूनिवर्सिटी को सेलेक्ट कर लेता हूँ, आप अपनी यूनिवर्सिटी को सेलेक्ट कर लीजिए। किस ईयर में कंप्लीट किया था या किस ईयर में कंप्लीट होगा उस ईयर को सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको कॉलेज का नाम सेलेक्ट करना है। आपका रिजल्ट आ चुका है तो आप अपने मार्क्स वगैरह फिल कर दीजिए यहाँ पर। अगर नहीं आया है तो रिजल्ट अवेटेड पे क्लिक करेंगे। अब आपको सेव एंड प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। सेव एंड प्रोसीड पे क्लिक करते ही आपको कुछ ऐसा नोटिफिकेशन दिखेगा। ये आपको रिकन्फर्म के लिए बोल रहा है। अगर आपने कोई मिस्टेक नहीं करी है तो आप इसको ओके कर दिए, अदरवाइज आप कैंसिल करके अपने डिटेल को एक बार चेक कर सकते हैं। तो मैंने सब कुछ सही से फिल किया है इसलिए मैं ओके पे क्लिक कर रहा हूँ। अकेडमिक डिटेल कन्फर्म होने के बाद आप इस डॉक्यूमेंट डिटेल पर आ जाएंगे। तो यहाँ से आपको ये डॉक्यूमेंट अपलोड करने का सेक्शन मिलेगा, लेकिन यहाँ पे इन्होंने डॉक्यूमेंट अपलोड करने वाले ऑप्शन को इनेबल नहीं किया है, तो यहाँ पे हम डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं कर पा रहे हैं। अब आपको सेव एंड प्रोसीड पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे सपोर्ट सेंटर प्रेफरेंस, तो यहाँ से अब आपको रिजर्वेशन कैटेगरी को सेलेक्ट करना है। तो आपको अपनी कैटेगरी सेलेक्ट करनी है। मैंने जनरल कैटेगरी से फॉर्म फिल किया था तो जनरल कैटेगरी को सेलेक्ट कर रहा हूँ। तो अब आपको ऑप्शनल सब्जेक्ट को सेलेक्ट करना है। यहाँ से एंट्रेंस एग्जाम का टेस्ट सेंटर इसका दिल्ली में रहता है, तो ये by default Delhi automatic selected है। यहाँ से आपको जामिया के डिस्टेंस सपोर्ट सेंटर को सेलेक्ट करना है, तो ये प्रेफरेंस दे रखी है, इनको सेलेक्ट करना है। अपने अकॉर्डिंग आप सेलेक्ट करेंगे, फर्स्ट प्रेफरेंस किसको रखना है, सेकंड किसको रखना है। यहाँ पे आपको पांच प्रेफरेंस मिलती हैं, तो आप सेलेक्ट कर सकते हैं इनको। उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद ऐसा इंटरफेस दिखेगा आपको। यहाँ पे आपको एम्प्लॉयर नेम यानी कहाँ पे आप जॉब कर रहे हैं एज अ टीचर, उसका नाम लिखना है आपको। और यहाँ पे एम्प्लॉयर एड्रेस, जहाँ पे आप जॉब कर रहे हैं वहाँ का एड्रेस लिखना है। टाइम पीरियड कब से कब तक आपने जॉब करी है तो वो यहाँ पे सेलेक्ट करना है आपको। टोटल पीरियड लिखना है आपको, पोस्ट हेड लिखना है, नेचर ऑफ अपॉइंटमेंट, ये सारी डिटेल आपको फिल करनी है। और ये सभी डिटेल्स फिल करने के बाद आपको सेव पे क्लिक कर देना है। सेव पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका जो एक्सपीरियंस है वो ऐड हो चुका है। यहाँ पे और ऐड करना चाहते हैं तो आप इसको फिल कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे।
कंटिन्यू पे क्लिक करके आप देख सकते हैं आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो यहाँ पे आ जाएगा। आप पूरे एप्लीकेशन को सही तरीके से रीड कर लीजिए, आपने कोई मिस्टेक तो नहीं करी है, उसके बाद ही आपको पेमेंट करना है। ठीक है, अब उसके बाद आपको यहाँ से इस चेक बॉक्स पे क्लिक कर देना है। उसके बाद कंफर्म एंड सबमिट पे क्लिक कर देना है। कंफर्म एंड सबमिट पे क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा, आपको फॉर्म दिख जाएगा अपना फिर से, और फिर नीचे ऑप्शन दिखेगा प्रोसीड टू पेमेंट। अब प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक कर देना है। मेक श्योर आप पूरे फॉर्म को ठीक तरीके से चेक कर लें, उसके बाद ही पेमेंट करें। ये फॉर्म की जो फीस है वो रिफंडेबल नहीं है। ठीक है, प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक करेंगे। अब प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपको दिखेगा। अब यहाँ से आपको पेमेंट का टाइप सेलेक्ट करना है ऑनलाइन। उसके बाद आपको क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या जो भी जिस तरीके से आप पेमेंट करना चाहते हैं उसको सेलेक्ट कर लेंगे। मैं यहाँ पे डेबिट कार्ड सेलेक्ट कर रहा हूँ। उसके बाद प्रोसीड टू पे पे क्लिक कर देंगे। आपको इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा और पे नाउ पे क्लिक करेंगे। पे नाउ पे क्लिक करते ही कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा। आप पे यूजिंग कार्ड पे क्लिक करेंगे। ठीक है, यहाँ पे अपने कार्ड की डिटेल फिल करनी है, एक्सपायरी कार्ड की और कार्ड किस नेम से है वो नेम फिल कर देंगे, सी वी वी फिल कर देंगे। उसके बाद आपको पे नाउ पे क्लिक कर देना है। लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.